अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं अखंड मंथन समाचार। तो प्रातःकाल का समय है और आपको देते हैं दो शुभ समाचार। एक है धनवान बनने का और दूसरा है हिंदुत्व की सुरक्षा का, संरक्षा का। जी हां, शुभ समाचार के शुभारंभ से पूर्व आप सभी दर्शकों को देव उठनी एकादशी की बहुत सारी शुभकामनाएं। तो प्रथम शुभ समाचार है आपके लिए धनवान बनने का। वैश्विक बाजार में आर्थिक सुधारों के चलते मंगलवार को सोना एक हजार उनचास रुपए की गिरावट के साथ अड़तालीस हजार पाँच सौ उनहत्तर रुपए पर बंद हुआ। इसी प्रकार चांदी भी पंद्रह सौ अट्ठासी रुपए की गिरावट के साथ उनसठ हजार तीन सौ एक रुपए प्रति किलो तक आ पहुंची है। तो यदि आप सोने एवं चांदी में निवेश करना चाहते हैं तो ये गिरावट आपके लिए अच्छी हो सकती है। कहा जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन के टीके बनने के समाचार एवं बाइडेन के अमेरिकी राष्ट्रपति बनने के कारण ही सोने चांदी की कीमतों में भारी गिरावट देखी गई है। आपको बता दें कि सेव आपको बता दें कि सोने एवं चांदी में मूल्यों की तीव्रता का कारण ये था कि तमाम अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों के रद्द होने के चलते सोने एवं चांदी का क्रय विक्रय दूसरे देशों से नहीं हो पा रहा था। इसी कारण इन दोनों धातुओं के मूल्यों में तीव्रता देखी जा रही थी। दूसरा समाचार हिंदू धर्म की संरक्षा से जुड़ा है। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ हिंदू धर्म को बचाने के लिए अपने दिए वचन को सत्य सिद्ध कर पाए हैं। अब love jihad कानून बनाकर अब यूपी में मुस्लिम युवक धर्म छिपाकर हिंदू कन्याओं को धोखा नहीं दे सकेंगे, क्योंकि योगी सरकार ने ऐसा करने वालों के लिए एक से पांच वर्ष का दंड एवं पंद्रह हजार का आर्थिक दंड का प्रावधान सुनिश्चित किया है। अब अवैध रूप से धर्म परिवर्तन करने वाले अध्यादेश को कैबिनेट से स्वीकृति प्राप्त हो गई है। आइए आपको बताते हैं कि इस प्रावधान में किन बिंदुओं को सम्मिलित किया गया है। अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति की महिला के साथ छल कपट या बल से धर्म परिवर्तन के मामलों में तीन वर्ष से दस वर्ष तक की दंड का प्रावधान है और आर्थिक दंड पच्चीस हजार है। यदि अपराध सिद्ध होता है तो दस से पचास हजार रुपए का आर्थिक दंड भी लिया जा सकता है। तीसरा बिंदु है, यदि महिला सामान्य वर्ग से है तो अपराधी को एक से पांच वर्ष जेल कारावास का दंड मिलेगा एवं यदि महिला नाबालिग है या फिर अनुसूचित जाति और जनजाति से है तो जेल कारावास की अवधि तीन से दस वर्ष के मध्य हो सकती है।
सामूहिक रूप से धर्म परिवर्तन कराने वालों को भी तीन से दस वर्ष के कठोर कारावास का प्रावधान किया गया है। यदि कोई धर्म परिवर्तित कर विवाह करने का इच्छुक है तो उसे सहमति से धर्म परिवर्तन करने या कराने हेतु जिले के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से अनुमति प्राप्त करनी होगी। डीएम की स्वीकृति के बिना धर्म परिवर्तन करने पर छह माह से लेकर तीन वर्ष का कारावास हो सकता है। अवैधानिक रूप से धर्म परिवर्तन करने वालों पर गैर जमानती धाराओं में मुकदमा चलाया जाएगा। आपको ज्ञात होगा कि पिछले एक वर्ष में ही आपको ज्ञात होगा कि पिछले एक वर्ष में ही सौ से अधिक love jihad के मामले सामने आए थे, जिसके पश्चात योगी सरकार love jihad अध्यादेश आपको ज्ञात होगा कि पिछले एक वर्ष में ही सौ से अधिक love jihad के मामले सामने आए थे, जिसके बाद योगी सरकार love jihad अध्यादेश लाई है। वैसे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की प्रशंसा भारत समेत संयुक्त राष्ट्र संघ भी कर रहा है, क्योंकि 23 करोड़ की जनसंख्या वाले उत्तर प्रदेश में कोरोना के केस से लेकर मृत्यु दर तक अत्यंत कम है एवं यहाँ कोरोना से रिकवरी करने वालों की संख्या भी देश में सर्वाधिक है। तो अभी के शुभ समाचार में बस इतना ही। मिलते हैं एक छोटे से अंतराल के पश्चात एक नवीन समाचार के साथ। बने रहिए हमारे साथ अखंड मंथन समाचार के साथ। धन्यवाद।